असलाम अलेकूम रह्मतुल्लाहिवरकातु फातिमा फैप्रस लाइफ स्टाइल में आप सभी का स्तवाल करती हूं आप सब खैरत से होंगे तो आज मैं आपके साथ आलु पराठा इजी वे में शेयर कर रही हूं अमीद करती हूं आपको पसंद आएगी तो चलें स्टार्ट क कट करके हम इसमें चॉप कर लेते हैं कर लेते हम इसमें चॉप कर लेंगे कर लेते हम इसमें चॉप कर लेंगे इस तरह से चॉप कर लेंगे अभी इसमें हम मसाला आट करेंगे अभी हम लेंगे आधा चमच चाट मसाला आधा चमच अधर क्लोसं का पेस्ट आधा चमच गरब मसाला थोड़ी सी हल्दी एक चमच कस्तूरी में थी और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दीजे डाल के इसमें चॉप कर लेंगे एक बार अगर अगर आपको में रिसी के चलेगी तक प्लीज एगवार जरू ट्राय कीजिएगा लाइक शियर स्ब्सक्राइब जरूर कीजिएगा चैनल पर नहीं हो तो अगर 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 इस तरह का होने चाहिए अभी हम इसमें उबले हुए आलू चार से पांच बड़े साइस के लिहुमें अट कर देंगे गला के इसको मैंश करके अट कर लेंगे कि बहुत इजी होती है गाइस वो रोटी में लपट के बनाने से किसी को बन जाता किसी का नहीं बनता तो इसलिए आज यह ट्राइब की हुए एक बार आलू को डाल के मिक्स कर लेंगे इसमें कर दो मैंश कर दो एक लाइस कर दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल अभी हम इसको एक बॉयल में निकाल लेंगे आपको मिरे रसीप अच्छी लगेगी प्लीज लाइक शेयर सस्काइब जरूर कीजेगा अभी हम इसमें तीन कप आटा आट कर लेंगे एक ही साइस से मेजर करके दाल सकते हैं इसमें पानी एड़ नहीं करना है बस उसी मिक्स्चर में हम आटे को बुन लेना है सरदी करें लेछ़, एक भानी दाल सकते हैं आटे आटे muss इसमें प nebenभी कर अटा देगीं हम पर प्लीज देमगे देगीं प्लीज में भीडेश्ब लेस्विस्चर में थी आतार बलना है देखे इस तरह से हो जाना चलिए दो बना के बस पांच मुनित के लिए रखते हैं वरना नरम पड़ जाएगा आटा इहूं का आटा मिला है इसमें अब हम इसमें रोटी के साइज जितना डो निकाल लेंगे अब कितना मुटा खते हैं ये कितना पतला खते हैं आपको है देखें इस तरह से बॉल बना लेंगे देखें अब इसे बेल के अच्छे से इसे ज्यादा रख नहीं सकते नरम और यह धीला हो जाएगा आटा देखें अच्छे आटा सकते हैं तेह ये कहीज़र इसुट है इस मुझे एत्ना साइस की शाय होटी झालें करके drops देख सकते हैं ए कि अच्छी से बने है रोटी आलो का पराथा है अच्छी होते हैं अच्छी से सब्सक्राइब कीजिएगा दौामियाद कीजिएगा थैंक ये फो आच्छीन अल्लाहफेश लाम लेकुम दहीं के साथ इंजॉय कीजिएगा बटर और दहीं के साथ की शायवाई टत्र के साथ डह वी ये कर राटzen मैं am